नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज का वीडियो इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि praptra10 यानी कि कार्मिक व्यक्तिगत विवरण की एंट्री किस प्रकार की जाती है। क्योंकि इसमें तीन चीज़ें जैसे कि paymanager nic uid और असेंबली नेम और EPIC number नई एंट्री जोड़ी गई हैं, उनकी एंट्री करके अपडेट करना अति आवश्यक है। इसलिए साथ ही वीडियो को पूरा देखें। एंट्री करने के लिए सबसे पहले हमें स्कूल के आईडी से शाला दर्पण पर लॉगिन हो जाना है। तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमको दिखाई देता है। अब इसमें से हमें स्टाफ विंडो को सिलेक्ट करना है। जैसे ही हम स्टाफ पर क्लिक करते हैं, नीचे एक विंडो खुल जाती है और इसमें से हमें फॉर्म 10 elementary school staff detail profile entry, ये फॉर्म 10 को हमें क्लिक करके खोल लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद में हमारे स्टाफ में जितने भी कार्मिक हैं उनके नाम शो हो जाएंगे और संबंधित कर्मचारी के नाम के आगे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है नीले अक्षरों में, प्रपत्र भरने एडिट करने के लिए क्लिक करें। हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे, अब हमारे सामने कार्मिक की सारी डिटेल प्रदर्शित होने लगेंगी। हम नीचे चले जाएंगे। आप यह कार्य साथियों चाहें तो लैपटॉप पर कर सकते हैं, लैपटॉप उपलब्ध नहीं है तो मोबाइल पर भी आसानी से कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि कर्मचारी की सारी डिटेल्स यहाँ पर प्रदर्शित होने लगी हैं। कार्मिक का सेवा अभिलेखों के अनुसार विवरण ये प्रदर्शित होने लगा है। अब हमें क्या करना है साथियों, इसको सबसे पहले एंट्रीज देख के सत्यापित करना है। इससे पहले एक ज़रूरी कार्य है, यदि आप मोबाइल से कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर तीन डॉट दिखाई दे रहे होंगे। आप साइट को डेस्कटॉप मोड पर कर लें क्योंकि उससे भरने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं डेस्कटॉप साइट, ये ऑप्शन आ रहा है डेस्कटॉप साइट का। हमें यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे, ये जो वेबसाइट होगी ये डेस्कटॉप मोड में चली जाएगी और हमें भरने में, एंट्रीज करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। अब हम कार्मिक के व्यक्तिगत विवरण में आ चुके हैं। ये सारी डिटेल्स चेक करने के बाद में अब हमें सत्यापित कर देना है। आप हरे अक्षरों में देख सकते हो, हरा बॉक्स दे रखा है। इसको सत्यापित करने के लिए यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये सत्यापित हो जाएगा। अब एक नया पेज खुलता है, कार्मिक की अन्य व्यक्तिगत जानकारियाँ। इसमें SI number, GPF number, PRAN number, NPS number, सारी चीज़ें आ जाती हैं। ये कोई विशेष चीज़ें नहीं है साथियों, ये आप आसानी से भर सकते हैं। इसके बाद में हम जो हमारा मेन टॉपिक था उसके ऊपर आते हैं। यदि आपकी ये चीज़ें भरी हुई नहीं है तो आप इनको भर लें।
साथ ही ये आता है कार्मिक का एपिक क्रमांक। अब आपको क्या करना है, या नीचे बॉक्स में आपका जो एपिक क्रमांक है वो भर देना है। एपिक क्रमांक भरने के बाद में नीचे आता है कार्मिक के एपिक के अनुसार विधानसभा। आपकी जो भी विधानसभा होगी आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और उसको भर देंगे। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद में आप अपनी विधानसभा यहाँ पर सर्च कर लेंगे और जो भी होगी उसको आप भर देंगे। विधानसभा क्षेत्र भरने के बाद में आता है कार्मिक की paymanager N I C U I D. साथियों ये मोस्ट है, इसको भरना अति आवश्यक है। यदि आपको paymanager N I C U I D नहीं पता तो चैनल पे जाके आप वीडियो बना रखा है जिसमें paymanager U I C I D प्राप्त करने के तीन तरीके बताए गए हैं। आप उन तरीकों को माध्यम से आसानी से अपनी paymanager N I C I D को प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, आप सीधा जाकर वहां पर क्लिक करके सीधा ही वीडियो देख सकते हैं। चूँकि मैंने paymanager एन आई सी प्राप्त कर ली है तो मैं इसको अभी भर देता हूँ। paymanager एन आई सी भरने के बाद में अब हमें क्या करना है, अब हमें सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। साथियों ध्यान रखें कि जब तक आप इसको लॉक नहीं करेंगे तब तक आपकी एंट्रीज सेव नहीं होंगी। तो ये डिटेल्स हमारी सेव हो चुकी हैं, हम प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं और हम आगे बढ़ जाते हैं। आगे हम देखते हैं कि हमारी योग्यता से संबंधित एक पेज आ चुका है जिसमें योग्यताएं भरनी हैं। तो ये योग्यताएं भी आप आसानी से भर सकते हैं। परीक्षा का स्तर, परीक्षा का नाम, प्रकार, बोर्ड का नाम और रोल नंबर वगैरह, ये सारी चीज़ें हैं। इसको आप आसानी से भर सकते हैं। आप इसमें और भी एंट्री जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं। आप यहाँ नीचे देखेंगे, यहाँ पर सेलेक्ट का ऑप्शन दे रखा है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाते हैं। इसमें से जो भी आपको ऑप्शन भरना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे और आगे की सारी डिटेल्स भरते जाएंगे। सारी डिटेल्स भरने के बाद में लास्ट में आप देख सकते हैं एक सेव का ऑप्शन है। यहाँ पर आप सेव कर देंगे तो आपके सामने इसी प्रकार की एक लाइन और आ जाएगी। आप और भी एंट्रीज उसमें जोड़ सकते हैं। साथ ही ये कार्य बहुत ही आसान है, आप आसानी से कर सकते हैं। ये कार्य करने के बाद में अब हमें क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट पर पुनः क्लिक करना है। उसके बाद में साथ ही आ जाता है कार्मिक का सेवा विवरण। सेवा पुस्तिका के अनुसार प्रथम लाइन में वर्तमान संस्था में वर्तमान पद का विवरण लिखें। तो ये सारी एंट्रीज आप आसानी से कर सकते हैं, बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं। जैसे ही आप करते जाएंगे आपको लास्ट में सेव का ऑप्शन मिलेगा, आप सेव कर देंगे। और इसी प्रकार आप देख सकते हैं ऊपर जो भी आप सेव करेंगे वो आपको नीचे लिखा हुआ प्रदर्शित होने लग जाएगा। फिर से आप इसको सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं और इसी प्रकार और एंट्रीज आ जाएंगी। पूरी प्रक्रिया देखने के लिए साथियों आप जो दूसरा वीडियो बना रखा है वो जाकर देख सकते हो। praptra10 के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाया गया है। लास्ट में आप जाएंगे तो आपको ओटीपी के थ्रू फाइनल सबमिट करना है और लॉक कर देना है। इस प्रकार आपने जितनी भी एंट्री की थी आपकी सेव हो जाएंगी और आपका कार्य पूरा हो जाएगा। साथियों, वीडियो के बारे में अपनी राय ज़रूर दें और जो कार्य paymanager NIC ID EPIC का जो विधानसभा क्षेत्र का जो भी कार्य था उसकी एंट्री तुरंत कर देवें। कोई दिक्कत आती है तो आप अपनी समस्या कमेंट बॉक्स में लिख दें, आपकी समस्या का समाधान तुरंत किया जाएगा। यह वीडियो देखने के लिए साथियों आपका धन्यवाद। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।